हेलो कमाल के डिजाइनर्स आज हम डिटेल्ड डिजाइन टेक्नीक्स की दुनिया में गोता लगाएंगे चाहे आप प्रो हो या अभी शुरुआत कर रहे हो ये टिप्स आपके डिजाइन्स को एक नए लेवल पर ले जाएंगे सबसे पहले बात करते हैं टाइपोग्राफी की अच्छी टाइपोग्राफी की पावर को कभी कम मतांखो ऐसे फोंट्स चुने जो एक दूसरे को कॉम्प्लिमेंट करें और परहने में आसान हो बोल्ड हेडर के साथ साफ प्रने में आसान बॉडी फॉंट बहुत फर्क डाल सकता है याद रखें टाइप फेसेस के मामले में कम ही ज्यादा होता है अब कलर थियोरी पर चलते हैं एक अच्छा कलर पैलेट आपके डिजाइन को सबसे अलग बना सकता है कॉंप्लिमेंटरी कलर्स का इस्तिमाल करके हार्मनी और कॉंट्रास्ट बनाएं अडोबी कलर जैसे टूल्स आपको एक्सपेरिमेंट करने और पॉर्फेक्ट कॉंबिनेशन ढूंढने में मदद कर सकते हैं अब स्पेसिंग और लेयाउट पर बात करते हैं परहने में आसानी और खूबसूरती के लिए सही स्पेसिंग बहुत जरूरी है गिट्स का इस्तिमाल करके एलिमेंट्स को सही से अलाइन करें और बैलेंस्ट कमपोजिशन बनाएं नेगिटिव स्पेस आपका दोस्त है ये डिजाइन को सांस लेने में मदद करता है और अव्यवस्था से बचाता है अब इमेजरी और आइकन्स की बारी हाई क्वालिटी इमेजिस और आइकन्स आपके डिजाइन को बेहतर बना सकते हैं और मैसेज को ज्यादा असरदार तरीके से बता सकते हैं एक जैसा लुक बनाए रखने के लिए, एक जैसे स्टाइल्स और साइज़ेस का इस्तिमाल करें Fast loading time के लिए, images को web के लिए optimize करना न भूले User Experience या UX भी एक बहुत जरूरी पहलू है सोचें कि Users आपके design के साथ कैसे interact करेंगे Feedback लेने और जरूरी बदलाब करने के लिए usability टेस्ट करें अच्छा User Experience एक अच्छे design को बहतरीन बना सकता है आखिर में, Prototyping अपना design final करने से पहले, एक prototype बनाए ताकि बेठने की सब कुछ कैसे साथ काम करता Figma या sketch जैसे tools इसके लिए बहुत अच्छे Prototyping आपको शुरूआप में भी संभावित समस्याओं को पकरने और अपने design को refine करने में मदद करता तो यह हो गया Typography, Color, Tool, Spacing और Layout, Imagery और Icons, User Experience और Prototyping In detail design टेखनीक्स में महारत अच्छे करें और आप शानबार और असरदार designs बनाने की राखते हैं देखने के लिए शुक्री आपको अगर आपको यह वीडियो helpful लगा तो Like, Share और Subscribe करना आपको आपको और डिजाइन चिक्साओं डिजाइन करते रहे और मिलते हैं अगले वीडियो में अभी के लिए Bye